Hello students, I am Meenakshi, assistant professor of commerce in Kanya Mahavidyalaya Kharkhoda. Student, जैसा कि आपको पता है कॉर्पोरेट लॉ में हमारा Depository सिस्टम का चैप्टर uh, चल रहा है और इसमें मैं आपको कई टॉपिक्स करा चुकी हूँ। आज का हमारा टॉपिक है benefits of depository system for the issuer, यानी जो कंपनी सिक्योरिटी इशू करती है उसके लिए क्या फ़ायदे हैं। सबसे पहला फ़ायदा है कि जो Depository सिस्टम है इसमें डिपॉजिटरी कंपनियां डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स के थ्रू कंप्लीट रिकॉर्ड रखती हैं बेनिफिशियल ओनर्स का यानी इन्वेस्टर्स का, और ये रिकॉर्ड काम आता है इशूअर के लिए। इशूअर कंपनी को जब भी ज़रूरत हो वो इस इंफॉर्मेशन को फैच कर लेती है, ले लेती है डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट से या डिपॉजिटरी कंपनी से। इस इन्फॉर्मेशन का यूज़ क्या करती है कंपनी, जब उसे डिविडेंड देना है, उसे लिस्ट चाहिए, अब जो अपडेटेड लिस्ट है, लेटेस्ट लिस्ट है सिक्योरिटी होल्डर्स की, इंटरेस्ट देना है या बोनस शेयर इशू करना है, तो उस टाइम वो इस इन्फॉर्मेशन को यूज़ कर सकती है अपने इन फंक्शंस को परफॉर्म करने के लिए। पेपर वर्क इसमें कम हो जाता है कंपनी का, क्योंकि सारा रिकॉर्ड डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट के पास है तो वो कभी भी उनसे ले सकती है। फ्रॉड के चांसेस कम हो जाते हैं इसमें, क्योंकि कंप्यूटराइज सिस्टम है और एक प्लेयर नहीं है इस सिस्टम के अंदर, चार प्लेयर हैं और रिकॉर्ड आपका दो तीन जगह मेंटेन होता है, तो उसमें फ्रॉड के चांसेस कम होते हैं। और यहाँ पे सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि एक कंपनी अपनी सिक्योरिटीज़ को वर्ल्ड वाइड सेल कर सकती है, क्योंकि अब ट्रेडिंग अकाउंट है, डीमैट अकाउंट है, बैंक अकाउंट है, लिंक्ड होते हैं, आपको फिजिकली कोई शेयर ट्रांसफ़र नहीं करने और कोई भी बंदा किसी भी कहीं भी दुनिया के किसी भी कोने में बैठा कंप्यूटराइज सिस्टम के थ्रू शेयर परचेज सेल कर सकता है। अब आता है डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स के लिए क्या बेनिफिट है सिस्टम के। Depository participant generally banks, financial institutions हैं, हालांकि सेबी के रजिस्टर्ड ब्रोकर्स भी इसमें एज ए डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट काम करते हैं। नाइन कैटेगरीज हैं जो मैं आपको पहले वाली वीडियोस में बता चुकी हूँ। डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स को इस सिस्टम का फ़ायदा क्या है? एक तो डेली रिकन्सिलेशन होती है। डेली रिकन्सिलेशन का मतलब कितनी सिक्योरिटी परचेज की गई, सेल की गई, स्टॉक कितना बचा हुआ है, वो डेली बेसिस पे सेटल किया जाता है। अगले दिन जब ट्रांजेक्शन्स होती हैं, ट्रेडिंग होती हैं, वो पहले दिन अगर रिकनसाइल आपने नहीं किया है तो सॉफ्टवेयर आपको अलाउ नहीं करेगा, तो ट्रांजेक्शन हो ही नहीं सकती नेक्स्ट डे जब तक कि आप उसकी सेटलमेंट नहीं कर देते। ये सिस्टम मैंने आपको पहले भी बताया था। जैसे एक कंपनी में होता है कितना स्टॉक माल रॉ मटीरियल का, फिनिश्ड गुड्स का आया, कितना गया, आपने रजिस्टर में भी एंट्री कर रखी है, कंप्यूटराइज रजिस्टर हो सकता है या मैनुअल रजिस्टर, और आपके पास वो गोडाउन में भी है, तो आप उनको क्रॉस चेक कैसे कर सकते हो? रजिस्टर की एंट्रीज को आप एक्चुअल स्टॉक टेकिंग से मैच कर सकते हो। तो वो पीरियोडिक, एक पीरियोडिक कर सकते हो आप और एक डेली बेसिस पे कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे कंप्यूटराइज सिस्टम है, सॉफ्टवेयर है, तो डेली बेसिस पे ऐसा होता है। दूसरी बात यह कि स्टॉक एक्सचेंजेस के पास ये रिकॉर्ड होता है, तो डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स अपनी उन्होंने किन किन ट्रांजेक्शन्स को किया है, फाइनली जैसे हम कहते हैं कि किन के अकाउंट्स में शेयर सिक्योरिटीज़ को क्रेडिट किया है, डेबिट किया है, उसको वो स्टॉक एक्सचेंजेस के रिकॉर्ड से भी मैच कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो डेली बेसिस पर रिकन्सिलेशन है उससे बेनामी होल्डिंग्स, फॉल्ट या फोर्स्ड सिग्नेचर, ये सब पॉसिबिलिटी खत्म हो जाती है जो सर्टिफिकेट्स पे होता था, जाली सिग्नेचर हो गया और वो सब चीज़ें नहीं, क्योंकि कंप्यूटराइज सिस्टम है तो यहाँ पे एरर के चांसेस कम है। डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट के पार्ट पे ये ऑब्लिगेशंस ख़त्म हो जाती हैं क्योंकि डेली रिकन्सिलेशन होती हैं, तो उनको जिसे हम कहते हैं कि लायबल नहीं ठहराया जा सकता किसी भी चीज़ के लिए, क्योंकि उनके पास में हर एक ट्रांजेक्शन का प्रूफ है और डेली बेसिस पे उसको रिकनसाइल करते हैं तो एरर्स ना के बराबर होते हैं, तो उनकी ऑब्लिगेशन कम हो जाती है। दूसरी बात यह है कि जैसे फिजिकल फॉर्म ऑफ शेयर्स में क्या होता है कि फेक डिलीवरी हो सकती है, गलत आदमी को सिक्योर शेयर्स ट्रांसफ़र हो सकते हैं, सर्टिफिकेट गलत जगह पे गलत एड्रेस पे कुरियर किया जा सकता है या हैंड ओवर किया जा सकता है, बट यहाँ पे ये सब झंझट नहीं है, ईजिली सेफ है या बैड डिलीवरीज के चांसेस ना के बराबर हैं। दूसरी बात ये है एक इसमें इंपॉर्टेंट कि आपको पता है आपकी जो सिक्योरिटीज़ हैं आप उनके अगेंस्ट फंड्स रेज कर सकते हो, यानी लोन ले सकते हो, उधार में ले सकते हो। अब अगर आप फिजिकल फॉर्म में शेयर्स होल्ड करते हो तो बैंक आपको लोन देने से पहले उसकी ऑथेंटिसिटी चेक करेगा, सर्टिफिकेट ठीक है यानी वेरीफाई कराएगा। It takes times, इसमें बहुत टाइम लग जाता है। लेकिन यहाँ पे डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स भी, क्योंकि जनरली आपको पता है पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस डीपी का रोल प्ले कर रहे हैं, तो वो आपको लेंडिंग फैसिलिटी भी देते हैं। हालांकि ये ज़रूरी नहीं है, डीपी और लेंडिंग बैंक्स अलग भी हो सकते हैं। मेन uh, जो पॉइंट है वो ये है कि डीमटेरियलाइज सिक्योरिटी के अगेंस्ट फंड्स रेज करना बहुत ईजी है। विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आपको फंड्स मिल जाते हैं और इनकी सिक्योरिटीज़, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है तो easily speedy transfer of share, speedy pledge of shares possible है। नेक्स्ट है benefits to lending banks. Lending banks का क्या बेनिफिट है? अब वो आपको सिक्योरिटीज़ के अगेंस्ट लोन दे रहे हैं, तो उनके अगर फिजिकल फॉर्म में है तो शेयर के कटने फटने, चोरी होने, जाली होने, ये सब चांसेस, ये सारे जैसे कहते हैं रिस्क हैं। लेकिन डीमटेरियलाइज फॉर्म में आपने सिक्योरिटीज़ को प्लेज किया हुआ है तो उसमें ये सारे रिस्क ख़त्म हो जाते हैं। सिंप्लीफाइड ट्रांसफ़र हो जाता है शेयर्स का और बैंक को उन पर चार्ज क्रिएट करना आसान होता है, यानी कि इमीडिएटली वो आपको फंड्स लोन दे देते हैं इनकी सिक्योरिटी पे। सेटलमेंट साइकिल शॉर्टर होता है, जैसे हम कहते हैं ना कि भी स्पीडी आपकी ट्रांजेक्शन्स होती हैं, तो वो शॉर्टर सेटलमेंट साइकिल है, आपको चौबीस घंटे में लोन दे दिया जाता है। बैड डिलीवरीज के चांसेस कम है, स्टैम्प ड्यूटी नहीं लगती, पेपर वर्क ना के बराबर है और पेपर वर्क कम है तो उस वजह से प्रोसेसिंग कॉस्ट भी कम होती है। अब आते हैं benefits to the capital market in general. Generally capital mar overall capital market के लिए क्या फ़ायदा है? कैपिटल मार्केट की ग्रोथ इस सिस्टम के आने के बाद सबसे ज़्यादा हुई है। सबसे पहली बात तो इन्वेस्टर का जो ये सेटलमेंट मैकेनिज्म है ये बहुत स्पीडी काम करता है, क्योंकि इंटरलिंक्ड है, चार पार्टी हैं, एक कोई एक प्लेयर नहीं है कि फ्रॉड कर दे या कुछ भी। यहाँ पे चार पार्टी हैं, इसमें इशूअर है, इन्वेस्टर है, डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट है और डिपॉजिटरी है। डेली रिकंसिलेशन सिस्टम सिस्टम है, ऑटोमेटिक सिस्टम है, अकाउंट्स में एंट्री होती है, पैसा आपके अकाउंट में आता है। तो इससे कैपिटल मार्केट ज़्यादा ट्रांसपेरेंट और एफिशिएंट है। रियल टाइम इन्फॉर्मेशन आपको मिलती है, आज शाम तक कितनी, किस कंपनी के कितने शेयर बिके, कि, किस कंपनी के शेयर्स की वैल्यू क्या रही, कि, किस कंपनी के शेयर्स में जैसे हम कहते हैं ना कि ट्रेडिंग ज़्यादा हुई, ये सारी ऑटोमेटिक सिस्टम आपको ये सारी information by the end of the day आपको मिल जाती है। तीसरा जो बेनिफिट है इन्वेस्टर का कॉन्फिडेंस बढ़ता है। जब ट्रांसपेरेंट सिस्टम होगा और आपको टाइमली इन्फॉर्मेशन मिल रही है, आपकी ट्रांजेक्शन टाइमली हो रही है, आपके अकाउंट में पैसा टाइमली आ रहा है, तो उस केस में आपका कॉन्फिडेंस ऑब्वियस सी बात है बढ़ेगा और आप कैपिटल मार्केट में इन्वेस्ट करने की सोचोगे। जो रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ हैं, security exchange board of India है, इनकम टैक्स अथॉरिटी है, गवर्नमेंट की कोई भी एजेंसी है जो मार्केट से जुड़ी हुई है, इंडस्ट्री से जुड़ी हुई है, उसका काम भी आसानी से हो जाता है क्योंकि उनको रेगुलेट करने में आसानी रहती है ऑटोमेटिक सिस्टम को। तो ये बेनिफिट्स थे। अब बात करते हैं हम difference between demat and physical shares की। डीमैट अकाउंट में और फिजिकल फॉर्म में क्या डिफरेंस है। सबसे पहला पॉइंट आपका कि डीमैट फॉर्म में इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म है शेयर्स की, जबकि ये पेपर फॉर्म है शेयर्स की। इसमें इन्वेस्टर जब शेयर परचेज करता है, he gets the same credited in his demat account, यानी कि यहाँ पे उसके डीमैट अकाउंट में क्रेडिट हो जाते हैं, जबकि यहाँ पे आपके शेयर प्रिंट होते हैं, आपको उसका एक सर्टिफिकेट मिलता है, प्रूफ मिलता है। शेयर्स इन डीमैट फॉर्म में वो चोरी भी किए जा सकते हैं, डिस्ट्रॉय हो सकते हैं, जबकि यहाँ पे इस तरह का सॉरी डीमैट फॉर्म में शेयर चोरी नहीं हो सकते, डिस्ट्रॉय नहीं हो सकते, जबकि फिजिकल फॉर्म में ये सारे के सारे चांसेस रहते हैं कटने फटने के, ख़राब होने के। मटिलेटेड का मतलब ये है कि मान लो एक कई बार with the passage of time धुंधला पड़ जाती है जो प्रिंटिंग है, जो इंक है, पानी गिर जाने से सर्टिफिकेट ख़राब हो सकता है, तो वो चांसेस यहाँ ना के बराबर है। स्पीडी ट्रांसफ़र होता है, जबकि यहाँ पे टाइम लगता है क्योंकि आपको शेयर ट्रांसफ़र करने के लिए फिजिकल फॉर्म में एक ट्रांसफ़र डीड भरनी पड़ती है, जमा करानी पड़ती है कंपनी के पास में। शेयर मार्केट में आप तभी, स्टॉक मार्केट में, सेकेंडरी स्टॉक मार्केट जिसे हम कहते हैं, और उसमें आप डील तभी कर सकते हो, शेयर्स में ट्रांजेक्शन तभी कर सकते हो जब आपके पास डीमैट अकाउंट हो। हालांकि कोई भी इन्वेस्टर अपने शेयर्स को फिजिकल फॉर्म में रख सकता है, वो शेयर सर्टिफिकेट ले सकता है, लेकिन वो स्टॉक मार्केट में ट्रांजेक्शन उसको अलाउड नहीं है। सेबी ने ये कंपलसरी किया हुआ है कि आपका डीमैट अकाउंट होना चाहिए। तो ये डीमैट फॉर्म और फिजिकल फॉर्म में डिफरेंस थे। आप चाहो तो इसमें और भी डिफरेंस बना सकते हो, जैसे कि पेपर वर्क है इसमें नहीं है, प्रोसेसिंग कॉस्ट, स्टैम्प ड्यूटी, ये सारे डिफरेंसेस। नेक्स्ट आता है आपका difference between trade demat account and trading account. Students, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपको पता होना चाहिए। बहुत सारे लोगों को ये कंफ्यूजन रहता है कि डीमैट अकाउंट और ट्रेडिंग अकाउंट एक है, लेकिन ये दो अकाउंट होते हैं। डीमैट अकाउंट आपको पता है सेबी ने 1996 में जब डिपॉजिटरी एक्ट आया था कंपलसरी कर दिया था कि अगर आपको फाइनेंशियल मार्केट में, स्टॉक मार्केट में ट्रांजेक्शन में हिस्सा लेना है या करनी है आपको परचेज, सेल, बाइंग, सेलिंग, तो उस केस में आपके पास डीमैट अकाउंट होना चाहिए। डीमैट अकाउंट आपके शेयर्स को होल्ड करता है इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में, और जब आप डीमैट अकाउंट खुलवाते हो तो उसके साथ में ट्रेडिंग अकाउंट ऑटोमेटिकली खुलता है। आपको एक यूजर नेम और पासवर्ड दिया जाता है जिसके थ्रू आप इन अकाउंट्स को ऑपरेट करते हो। स्टूडेंट्स, ये ये जो आपका एक डायग्राम है ये इजीली आपको ये चीज़ समझा देगा। बैंक अकाउंट है जो आपका saving bank account, current account हो सकता है जिसमें आपके पैसे हैं। ट्रेडिंग अकाउंट है, डीमैट अकाउंट है। डीमैट अकाउंट में जब आपने कोई शेयर परचेज किए तो वो डीमैट अकाउंट में क्रेडिट हो गए, जब आपने सेल किए तो डेबिट हो गए।
जब आपने शेयर परचेज किए उसकी पेमेंट होनी है तो वो ट्रेडिंग अकाउंट से पेमेंट होगी तो वो बैलेंस डेबिट हो जाएगा। जब आपने शेयर सेल करे, पैसा आपके अकाउंट में ट्रेडिंग अकाउंट में आएगा तो पैसा क्रेडिट हो जाएगा। ट्रेडिंग अकाउंट में पैसा कहाँ से आएगा पेमेंट के लिए? आप बैंक अकाउंट को उससे लिंक करते हो और आप, आप जितना रिक्वेस्ट डालोगे या ट्रांजेक्शन करोगे, कभी भी आप बैंक अकाउंट से पैसा ट्रेडिंग अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो मनी ट्रांसफ़र होती है बैंक अकाउंट से ट्रेडिंग अकाउंट में और शेयर ट्रांसफ़र होते हैं आपके डीमैट अकाउंट में, लेकिन उनकी पेमेंट या रिसिप्ट आती है ट्रेडिंग अकाउंट में। स्टूडेंट्स, इसको आप एक एग्जाम्पल से समझ सकते हो। ट्रेडिंग अकाउंट इंटरमीडिएरी का काम करता है डीमैट अकाउंट और बैंक अकाउंट के बीच में। जैसे कि मान लो आपने एक एबीसी कंपनी के एक हज़ार रुपये के शेयर खरीदे, सौ रुपये का एक शेयर है, बैंक अकाउंट आपके ट्रेडिंग अकाउंट से लिंक्ड है। एक जब आपने शेयर एक हज़ार रुपये के शेयर खरीदे तो आपके पास से पैसा जाएगा आपके अकाउंट में एक हज़ार, यानी ट्रेडिंग अकाउंट में एक हज़ार रुपये डेबिट हो जाएंगे। जब आप शेयर परचेज करोगे तो ये डेबिट हो जाएंगे, जब आप शेयर सेल करोगे तो सेम अमाउंट आपका क्रेडिट हो जाएगा। साइमल्टेनियसली आपके डीमैट अकाउंट में एंट्री होगी, जब आप शेयर परचेज करोगे तो वो क्रेडिट हो जाएंगे आपके अकाउंट में और जब आप शेयर सेल करोगे तो वो डेबिट हो जाएंगे। तो कंक्लूजन ये है कि डीमैट अकाउंट केवल आपकी सिक्योरिटीज़ को होल्ड करता है इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में, और उन शेयर्स की जो भी सिक्योरिटीज़ हैं, नॉट ओनली शेयर्स, जो भी सिक्योरिटीज़ हैं उनकी परचेज सेल करने, परचेज करोगे तो पेमेंट करनी पड़ेगी, सेल करोगे तो रिसिप्ट होएगी, तो वो जो पैसा डेबिट या क्रेडिट होगा वो होगा ट्रेडिंग अकाउंट में। फिर उसमें आपको पता है, मैंने बताया था आपको कि बहुत सारे बैंक डबल बेनिफिट स्कीम्स निकालते हैं कि ट्रेडिंग अकाउंट में अगर आपका बहुत सारा पैसा पड़ा हुआ है, वो आप कुछ भी अर्न नहीं कर रहा, तो आप बैंक अकाउंट लिंक्ड है उसके साथ में, तो आप उसको स्विफ्ट ट्रांसफ़र कर सकते हो, उसके आप एफडी में कन्वर्ट करा सकते हो। और अगर ट्रेडिंग अकाउंट में आपको पैसों की ज़रूरत है पेमेंट करने के लिए तो ईजिली बैंक अकाउंट से पैसा ट्रेडिंग अकाउंट में ट्रांसफ़र किया जा सकता है। तो student, this was all about benefits of depository system and demat account कैसे काम करता है। नेक्स्ट वीडियोस में हम डिपॉजिटरी प्रोसेस और कौन-कौन सी डिपॉजिटरी कंपनियां इंडिया में इस टाइम काम कर रही हैं, उनको कवर करेंगे और उसके बाद ये चैप्टर आपका ख़त्म हो जाएगा। Thank you so much.